प्रभुपाद शिष्य था, उसने बोला श्री प्रभुपाद को, श्री प्रभुपाद ये काम वासनाएँ बहुत सताती है मेरे को, this lust really troubles me so much, इससे बचने के लिए क्या तरीका है, क्या वो तरीका है जिससे हम Lust से निकल जाएँ? प्रभुपाद ने बोला it is impossible. और प्रभुपाद जी वहाँ चले गए। ये ना बहुत दुखी हो गया, कहता मतलब Lust से बचने का कोई तरीका नहीं है, it is impossible. बहुत दुखी हो गए ये। इसको लगा चलो मैं अगले दिन ना फिर से सवाल पूछूँगा प्रभुपाद जी से, पर मैं दूसरे शब्दों में पूछूँगा, शब्द दूसरे लगाऊँगा। उसने बोला प्रभुपाद जी अगले दिन, श्री प्रभुपाद हमारे अंदर ना एक जानवर है जो हमसे ना वो कराता है जो हम नहीं करना चाहते, लेकिन हम बार बार कर बैठते हैं। ये जानवर को भला हम कैसे जीते हैं? प्रभुपाद जी ने बोला it is impossible. और प्रभुपाद जी आगे निकल गए। अबे यार ये तो मतलब जो जैसे पूछो प्रभुपाद जी इम्पॉसिबल ही जवाब देते हैं। वो ना बहुत ही टूट गया वो। तीसरी बार सोचा एक बार और ट्राई करता हूँ, एक बार और ट्राई करता हूँ, अलग एकदम अलग शब्दों का इस्तेमाल करूँगा मैं, ताकि प्रभुपाद जी से शायद कुछ रिप्लाई आ जाए। तीसरे दिन इसने फिर से प्रभुपाद जी को अप्रोच किया, श्री प्रभुपाद मैं जानना चाहता हूँ कि ना कभी-कभी इस दुनिया के अंदर हमारे अंदर एक शैतान जाग जाता है और वो शैतान जो है हमसे ऐसे ऐसे शैतानी वाले काम कराता है कि व्यक्ति जो है नरकों में जाता है। ऐसा हम क्या करें कि हम नरकीय जीवन से बच जाएँ और इस प्रकार से आलतू फालतू इंद्रिय तृप्ति के कार्य ना करें? ऐसा कैसे हो सकता है श्री प्रभुपाद? बड़ा अच्छा सा लंबा ऐसे बना बनू करके उसने खूब दीपा पोती करके सेम सवाल पूछा। प्रभुपाद ने बोला it is impossible. अरे यार, और प्रभुपाद जी वहाँ से चल दिए। इसने देखा प्रभुपाद जी चले गए, तो श्री प्रभुपाद, तो प्रभुपाद जी मुड़े और प्रभुपाद जी हाथ में ना उनका केन था, उनकी छड़ी थी। प्रभुपाद छड़ी उठा के बोला गोविंद इच्छा, गोविंद इच्छा, यानी कि काम वासनाओं से मुक्ति सिर्फ उसका एक ही तरीका है, और वो क्या है? गोविंद इच्छा या मदन मोहन इच्छा। जिस दिन उनकी इच्छा होगी उसी दिन हम इन काम वासनाओं से निकल सकते हैं, अन्यथा चाहे कोई कितना तपस्या ध्यान ये वो फला ढिमका कुछ कर ले। कई बड़े बड़े तपस्वी हुए भाई, पानी के नीचे बैठ करके तपस्या कर रहे हैं, वाह, यानी श्वास पे भी उनका कंट्रोल आ चुका है। पर कैसे एजिटेट होते हैं? सिर्फ दो मछलियों को आपस में इष्ट गोष्ठी करते देखते हैं, वाह, दिमाग खराब हो गया। तो ऐसे में तो इसलिए काम वासनाओं को जीतना, अरे तो ये जब ऐसी तपस्या करने वाले नहीं जीत पाते, तो हमारा कलयुग का जो साधक है जो जपा करते करते हरे कृष्ण राम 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 कीर्ति कीर्ति कीर्ति, ये जीतेगा?